तो इसके कवित्री जो हैं सरली टूलसन है ए फोटोग्राफ का मतलब होता है फोटो फिगर इस पोएम में जो कवित्री है सरली टूलसन जी वह उमर का जिक्र की है किस प्रकार से जो हुमन होता है मानो जर्म लेते हैं यूवा वस्था में आते हैं फिर बिध्धा वस्था और फिर उनकी पुरानी यादे और फिर अन्तोगतवा डेथ होता है वो इस पोएम में उन्होंने जिक्र की हैं अपने उस मदर के बारे में जब वो छोटी थी अन्ने साथियों के साथ खेला करती थी और उनका फोटो जब वो अपने फोटो को देखती थी तो पुराने दिनों की याद आती है अपने साथियों का दोस्तों का लेकिन वह याद ही रहता है क्योंकि एक इसम्रिती बन जाती है जो समय एक बर बैतीत हो जाए वह एक अतीत का काल बन जाता है यही चीज इस पोएम में उन्होंने अपने उस मदर के बारे में जो केवित्री है जिक्र की है आईए पढ़ें और जाने दो काल बो 91 mudar जाइए पढ़ें जा बना जाती बना जाता है भवित वाल जाते है उसम्रिता है सच्छ लवाड़ें और बन जातीत है वहाद जो लद जाता है आए लिए उसम्रेंरा जोल्वति धिको जो नहीं रह घाता है देखें यहाँ पर जो कवितरी सर ली टूलसंजी हैं क्या बातें बताई हैं अपने उस मदर के बारे में The Cardboard Soj Me Cardboard मिन्स होता है फोटो ऐसा तस्वीर फोटो जो की केमरे में आइज ड्राइंग टांग दिया जाता है एक सो के रूप में The Cardboard Soj Me How It Was वह जो फोटो है वह फोटो मुझे क्या दिखाता है उस फोटो को देख करके मुझे क्या लगता है How It Was मने कैसा परतीत होता था उस फोटो को देख करके उन दिनो When the two girls cousins went paddling जब दो चचेरी लड़कियां Wind paddling मने पानी में थप थपाते हुए चलती थी Each one holding one of my mother's hand जो दोनों चचेरी लड़कियां थी चचेरी बहनों की लड़कियां Each one holding one of my mother's hand और जो दोनों चचेरी बहने थी प्रते एक मेरी मदर के हाथों को पकड़ी हुई थी Each one holding one of my mother's hand हाथों को पकड़ी हुए पानी में अपना चल रही थी दखें The Cardboard Soj उस फोटो को देख करके मुझे क्या लगता है Soj, Me How it was मने कैसा प्रतीत होता था When the two girls cousins went paddling जब दो चचेरी बहने Went paddling मने पानी में थपते हुए या चलते हुए तहरती थी Each one holding one of my mother's hand और प्रते एक जो दोनों चचेरी बहने थी मेरी मदर के बाहों को हाथों को पकड़ी हुई थी And see the big girl Some 12 years are so आगे कवित्री बताती है कि जो मेरी मदर थी C means मेरी मदर वो वड़ी लड़की थी और करीबन उसका जो age था उम्र था लगभग 12 वर्स की थी मेरी मदर उस्वक्त जब वे सभी आपस में खेल रहे थे All three stood Still to smile Throw their hair Add the uncle with the camera All three stood तीनों खड़ी हो गई थी All three stood Still Still मनें स्थिर तीनों स्थिर होकर के खड़ी थी To smile Throw their hair Throw their hair man's अपने बालों में से मुस्कुरा रही थी खड़ी होकर के इस्थिर खड़ी होकर के तीनों मुस्कुराती हुई अपने Hair man's बालों में से Add the uncle चाचा पर With the camera जो camera लिये खड़े थे उन लोगों का फोटो ले रहे थे जो चाचा जी थे उन पर ये तीनों जो लड़कियां थी मुस्कुराती हुई खड़ी थी दखें जो फोटो वहाँ पर टंगा है ड्राइंग रोम में उस फोटो को देख करके मुझे यह लगता है कि कैसा परतीत होता था उस वक्त जब दो चचेरी बहने चचेरी जो लड़कियां थी वह परतेक मेरी मदर के बाहों को हाथों को पकड़ी हुई किस परकार से पानी में थप थपाती हुई चलती थी और जो मेरी मदर थी वह बड़ी लड़की थी तीनों में से दो चचरी बहने और मेरी मदर वह सबसे बड़ी थी उसका उम्र जो था 12 वर्सका था और त्री इस्टूड इस्टील मने इस्टीर खड़ी थी तीनो तुई स्माइल थो देर हैर मने अपने बालों में से उन अंकल वित दे केमरा जो चाचा केमरा से फोटो ले रहे थे उनकी तरफ देखती हुई मुस्कुरा रही थी तीनों और आगे कवित्री बताई है कि उस वक्त जो मदर थी मेरी मदर का जो चहरा था काफी प्यारा सा था मधूर था और देट वाज बिफूर आई वाज बर्न मने मैं उस वक्त जन्म भी नहीं लिया था मेरे जन्म के समय से पहले जो मेरी मदर थी बहुत ही प्यारा सा उनका फेस था चहरा था आगे बताती है और जहां वो लोग जिस पानी में खेलती थी उस बात उसकी जिक्र कर रही है समुद्र की वह जो समुद्र है जहां पर यह तीनों खेलती थी अभी भी लगता है बहुत कम बदला है बहुत कम ही चेंजड मने परिवर्तित हुआ है बहुत कम बदला है वह जो समुद्र था जिसमें जो बहुत कम ही बदला है जहां पर उस सब खेलती थी पैरों को अपना थप थपाती थी उस पानी में तो अत्यधिक रूप से उस अलपकालिक चरडों को वह जो समुद्र का पानी था धोता था या धो रही थी वह बहुत कम ही बदला है तो यहां पर इन पंक्तियों में जो कवित्री सरली टूजजण है अपने उस मदर के बारे में जी करकर रही है कि हमारी मदर जो थी वो चाइल्ड हूड में बल्ल्यावस्ता में बच्पन में कैसे खेला करती थी वो जो दो चचेरी भने हुआ करती थी जो उनकी माहों को पकड़ करके थपथपाती थी पानी में जो मेरी मदर थी वो बारह वर्ष की थी और तीनों खड़े होकर के उस चाचा की तरफ मुस्कुराती हुई देखती थी जो की कैमरे से उनका फोटो ले रहे थे तो ऐसा चीज उस फोटो को देख करके लगता है जो फोटो उस रूम में टंगा हुआ है और जो मेरी मदर थी उसका चेहरा बड़ी ही प्यारा सा था और उस वक्त जो कवित्री बोल रहे हैं कि मेरा जन भी नहीं हुआ था और वहीं समुद्र जो की अभी भी बहुत कम आस्यक रूप से दुग रहा था किसंपर कार से तीक तो समय परिवर्तर सील होता है और जो समुद्र था वह अस्थाई था लेकिन वह जो समय था जिस समय वह लोग अपने चरडों को कदमों को थफफपा रही थी उस पानी में उनके जो वह द्रिस से था वो अलपकालिक था नेक्स्ट आगे देखें कवित्री सरली टूलसन जी क्या बोलती है अपने उस मदर के बारे में सम ट्वंटी थल्टी यर्स लेटर सी उडलाफ एड़ इसनेप साट इसनेप साट मिन्स होता है फोटो सम ट्वंटी थल्टी यर्स लेटर कुछ बीस तीस साल बाद जो मेरी मदर थी सी उडलाफ मने हसा करती थी एड़ इसनेप साट मने उस फोटो को जो फोटो था उस कैमरे म उस फोटो को देख करके जो मेरी मदर थी 20-30 साल बाद भी देख देख करके कैसे हंसती थी सी बिटी एंड डॉली देखे आगे क्या बोलती है सी बिटी एंड डॉली सी उड से देखे 20-30 साल बाद जो मेरी मदर थी जब फोटो को देखा करती थी अपने उस फोटो को जो बच्पन में वो खेला करती थी उन लड़कियों के साथ तो क्या बोलती है सी बेटी और डाली सी उड से कहा करती थी कि देखो देखो बेटी को देखो डाली को तो कि दो अरसर ये बेटी और डाली उन लड़कियों का नाम है जो उसके साथ बच्पन में खेला करती थी तो उसी के बारे में बोलती है फोटो को देख करके कि देखो कैसी लगती है बेटी और डाली and look how they how they dressed us for the beach देखो beach means होता समुद्र तट देखो समुद्र तट पर किस प्रकार से कैसे कैसे हम सभी कपड़े पहना करते थे उस वक्त and look how they dressed मैंने किस प्रकार के dressed मैंने कपड़े पहनते थे us for the beach मैंने उस समुद्र तट पर जाने के लिए किस प्रकार के हमें वो कपड़े पहना करती थी या हम लोग कपड़े पहन करके जहां करते थे समुद्र के किनारे तटो पर खिलने के लिए नेक्स्ट है दसी हालिडे वाजहर पास्ट जो छुटियां हुआ करती थी उन छुटियों में समुद्र तटो पर जो समय बतीत होता था हम लोगों का बिताते थे वाजहर पास्ट अब उनके लिए अतीत का बात बन गया है यहाँ पर लेकी का महोदय बोलती है कि यह जो सी हॉलिडे होती है था यानि कि समुद्र के टट पर जो छुटियां बेतीत करने जाती थी तो वाजहर पास्ट मेरी मदर के लिए हर मने मेरी मदर के लिए पास्ट हो गया पास्ट मने बेतीत हो गया है अतीत बन गया है अतीत का बात यानि ओ समय गुजर चुका है जिस समय वह बच्पन में अपने सहलियों के साथ समुद्र तटपर जया करती थी खिला करती थी उनके लिए पास्ट की बात बन गई है मेरे मदर के लिए और अपने लिए क्या बोलती है सरली टूलसन जी माईन इजहर लाफर और मेरे लिए मेरे लिए उनकी जो हसी हुआ करता था लाफर हुआ करता था वह पास्ट हो गया है वह अतीत बन गया है मेरे लिए अर्थात मेरी मदल अब जीवित नहीं है वह मर चुकी है बस अतीत की बात बन गई है बोथ राई हम दोनों राई मिन्स टेढ़े मिढ़े हो गए हमारे जो चेहरे हैं ओर राई राई मिन्स बिक्रित हो गया है क्यों विथ द लेबर्ड इज आफ लास लास मने च्छती पर नुकसान जो हुआ है बोथ मने दोनों का एक तो मेरी जो मदर थी उनका जो बचपन का यादे थी वह ब्यतीत हो गया अब वह लोटने वाला नहीं है और मेरे लिए जो मदर की लाफ हुआ करता था उनकी जो खिलकिलाहट हुआ करती थी वह मेरे लिए लास की बात है च्छती की बात है तो यह जो लास हुआ है उस लास से हमारे जो चेहरे हैं वो राई मिन्स एंट से गये हैं या बिक्रित हो गये हैं वित दे लेबर्ड मने परिस्तरम से मेनहत से इज मने उस सदमे को काबू में पाने के लिए उसको नार्मल बनाने के लिए जो हमें संघर्स मेनहत करना पड़ा उस मिनहत से हमारे जो चेहरे हैं काफी विक्रीत हो गए हैं तो यहाँ पर कवित्री सरली टुलसंजी ने बताया कि किस प्रकार से उन दिनों का समय होता था कैसे वो खेला करती थी मेरी मदर उन डॉली और बेटी लड़कियों के साथ था और ओ जो दीने हैं उनके लिए अतीत की बात बन गई थी अब वह वापस आने वाला नहीं है बट मेरे लिए उनकी जो खुसी थी उनकी जो खिलकिलाट हसी हुआ करता था अब वह नहीं रहा नेक्स्ट पॉइंट आगे देखें तिसरा पोएम में क्या बोलती है कवितरी यहां पर वह वेक्त कर रही है जो मेरी मदर है अब वह मर चुकी है कई वर्शो पहले जब वह लड़की जीवी थी इस दाइट गर्ल लिवड बने जिस प्रकार से आने की वह एक लड़की की तरह थी उस वक्त उसका उम्र बारह वर्ष का था उस तकरीबन उस से तो उतने ही वर्ष अभी वेतीत हो चुके हैं यहां पर बता रही है कि इस यह इड़ बीन डेड नियरली अज जब वह एक लड़की थी उस वक्त उम्र बारह वर्ष का था तो बारह वर्ष भी मरे हुए उसको बेतीत हो चुके हैं और आफ दी सर्कुमिस्टेंसेश देर इज नो नथिंग टू से अट आल सर्कुमिस्टेंसेश वाने घटना या परिस्थितिया आगे पेस करती हैं बताती हैं कि इस घटना के बारे में इस परिस्थित के बारे में मुझे कुछ भी नहीं कहना है इस गटना की जो चुपी है मुझे सांत कर देती है मुझे चुप कर देती है अर्थात उनके जीवन में यह कवित्री के जीवन में यह जो घटना थी बहुत बड़े सदमे वाली बात थी अर्थात वह कह गई कि जो जीवन है वह नस्वर है चड़बंगूर है अस्थाई नहीं है इस चीश के बारे में उन्होंने बताया और जैसे जैसे समय बित्ता जाता है पुरानी यादे यादस्त बन जाती है तो स्टुडेंट इसको रिविजन कर लिजिए थैंक यू